हेलो दोस्तों, मेरा नाम है नितिश कुमार। आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel SSC Arena में। दोस्तों, अगर अभी तक आप लोगों ने SSC Arena को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें ताकि आपको इम्पोर्टेंट वीडियोस आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड देखने को मिल सके। आज का हमारा टॉपिक है बुक्स एंड ऑथर्स की सीरीज़ नंबर 6। इसके पहले मैंने 5 अलग वीडियोस ऑलरेडी अपलोड किए हैं। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर आप जा कर के उसे देख सकते हैं। आज हम बात करने वाले हैं रबींद्रनाथ टैगोर जी के बारे में। बेसिकली बुक्स एंड ऑथर्स की सीरीज़ में हम डिफरेंट डिफरेंट आपके लिए राइटर्स लेकर के आते हैं और उनकी इम्पोर्टेंट बुक्स की लिस्ट जो कि आपसे एग्जाम में बार बार पूछी जाती है। इसके पहले अरुंधति रॉय, शशि थरूर, R.K. Narayan, Ruskin Bond जैसे इम्पोर्टेंट राइटर्स को हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। रबींद्रनाथ टैगोर जी की बुक्स की लिस्ट को देखने से पहले उनके बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन जानते हैं कि इनका जन्म 7 मई 1861 को कलकत्ता में हुआ था, जो उस समय बंगाल प्रेसिडेंसी के अंदर आता था। ठीक है, इन्होंने बंगाली में बहुत सारे जो रचनाएं लिखी हैं और इसके साथ जो इंडियन आर्ट है उसमें भी बहुत बड़ा योगदान दिया है। आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि भारत की तरफ से सबसे पहले नोबेल पुरस्कार पाने वाले व्यक्ति का नाम बताएं, तो इस कंडीशन में आप इस क्वेश्चन के लिए आपको आंसर करना है रबींद्रनाथ टैगोर। ये पहले नॉन यूरोपियन थे, ना ही सिर्फ इंडिया बल्कि यूरोप से बाहर ऐसे पहले व्यक्ति थे जिनको नोबेल प्राइज़ मिला था लिटरेचर के फील्ड में। ठीक है, और इनकी एक पुस्तक थी गीतांजलि, इसके लिए 1913 में मिला था। इन्होंने गीतांजलि 1911 में लिखी थी, 2 साल बाद इन्हें नोबेल प्राइज़ मिला और इन्हें the bard of Bengal के नाम से भी जाना जाता है। ये भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। बार्ड का मतलब होता है कवि, ठीक है, कवि को तो the bard of Bengal यानी बंगाल के कवि कहलाए जाते हैं रबींद्रनाथ टैगोर। और पूछा जाता है कि इंडिया का जो नेशनल एंथम है, राष्ट्रीय गान है, वो किसने लिखा, तो इसका भी आंसर रबींद्रनाथ टैगोर है, जनगण मन है। इसके अलावा बांग्लादेश का जो राष्ट्रीय गान है आमार सोनार बंगला, यानी मेरा सोने के जैसा बंगला, ये भी बांग्लादेश का जो नेशनल एंथम है इसे भी रबींद्रनाथ टैगोर ने लिखा गया था। इसके अलावा एक स्कूल है जिसका नाम था शांति निकेतन, जैसे कि कार्मल स्कूल होता है, कॉन्वेंट स्कूल होता है, आप लोगों ने सरस्वती शिशु विद्या मंदिर देखा होगा, आर्य समाज स्कूल होता है, उसी तरीके से शांति निकेतन होता है। और एक यूनिवर्सिटी जिसका नाम था विश्व भारती यूनिवर्सिटी, इन दोनों की स्थापना भी रबींद्रनाथ टैगोर के द्वारा की गई थी। तो अगर आपसे शांति निकेतन या विश्व भारती यूनिवर्सिटी के बारे में एग्जाम में आए तो आपको आंसर लगाना है रबींद्रनाथ टैगोर। इनके कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स हैं जो बार बार रिपीट होती है, आप उनको यहाँ पे देखिए। गीतांजलि हो गया, मानसी हो गया, सोनार तारी, गीता माल्या, बालक का, जैसे मानसी हो गया, सोनार तारी, बालक का, ये पोएम्स का कलेक्शन वाला बुक है जिनको काफ़ी ज़्यादा सराहा जाता है। चलिए इनकी कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स देखते हैं। गीतांजलि, ये मैंने आपको इसके बारे में ऑलरेडी बताया है, जिसके लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था। यहाँ पर 1911 होगा, शायद 1910 लिख दिया है, 1911 होना चाहिए, ठीक है। 1910 में इनकी एक बुक आई थी जिसका नाम था the home and the world. The home and the world यानी घर और दुनिया। ये भी रबींद्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखी गई है, जो एग्जाम में पूछा जा सकता है। इसके अलावा ये दो बुक्स हैं जो ऑलरेडी कई बार पूछा गया है और आप लोगों ने इनका नाम सुना भी होगा। एक है चंडालिका और एक है चित्रांगदा। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि चित्रांगदा के लेखक कौन है, तो इसका आंसर रबींद्रनाथ टैगोर और चंडालिका के भी रबींद्रनाथ टैगोर। अब ये दो बुक्स हैं, एक गोरा बुक है, बुक का नाम है गोरा। आपने शायद इसे बचपन में, जैसे पाँचवीं छठी क्लास में आप लोगों ने इंग्लिश या हिंदी के लिटरेचर बुक में ज़रूर पढ़ा होगा। और एक काबुली वाला, काबुली वाला बहुत ही फेमस एक बुक है छोटे बच्चों के लिए। इसमें उनके लिए स्टोरीज़ हैं, जैसे कि पंचतंत्र की कहानियाँ होती हैं उसी प्रकार की रबींद्रनाथ टैगोर ने लिखी थी। बहुत पूछा जाने वाला है ये दोनों के दोनों। इसके पहले चित्रांगदा, चंडालिका, गीतांजलि, ये भी बहुत पूछे जाते हैं एग्जाम्स में। अगला है the gardener. Gardener का मतलब क्या होता है? माली। ये इन्होंने 1913 में लिखा था। इसके अलावा the post office, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। The post office, आपने इसके बारे में पढ़ा होगा पाँचवीं छठी में कि एक पोस्ट ऑफिस में एक व्यक्ति, बूढ़ा व्यक्ति होता है, उस पोस्ट ऑफिस उसी के गांव में होता है जिसमें वो हमेशा रहता है। फैमिलीज छोड़कर शहर चले जाती हैं लेकिन वो हमेशा रहता है। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक है, आपको इसका नाम याद रखना है। इसके अलावा the golden boat, ये वैसे कम पूछा जाता है लेकिन फिर भी आपको इसका नाम याद रखना है, इंपॉर्टेंट था, मैंने इंक्लूड किया। इसके अलावा मानसी, मानसी एक तरीके से पोएम्स का कलेक्शन है, बहुत पूछा जाता है एग्जाम में। मानसी गीतों कविताओं का संग्रह है या फिर मानसी पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है, तो आपका आंसर हो जाएगा रबींद्रनाथ टैगोर। इसके अलावा the religion of man, यानी किसी भी व्यक्ति का जो धर्म होता है वो क्या होता है, ये बताया था रबींद्रनाथ टैगोर ने अपनी इस बुक में। और ग्लिम्स ऑफ बंगाल, ठीक है, ग्लिम्स मतलब एक झलक। जब देश जो ब्रिटिश इंडिया था उस समय जब स्ट्रगल कर रहा था ब्रिटिशंस के अगेंस्ट, तो बंगाल की कंडीशंस क्या थी उस पर एक हल्की सी बुक इन्होंने झलक दिखाने के लिए बुक लिखी थी जिसका नाम था ग्लिम्स ऑफ बंगाल। दोनों इंपॉर्टेंट बुक्स हैं, याद रखिएगा। और ये है नौका डूबी। नौका डूबी हिंदी में जैसे आप समझ सकते हैं नौका डूबी, और वैसे इंग्लिश में बोट एक्सीडेंट। और the spirit of Japan.
दोनों के दोनों रबींद्रनाथ टैगोर ने लिखी है। आप इसे कैसे याद रख सकते हैं? आप इसे याद रखिएगा कि नौका तो डूबी रबींद्रनाथ टैगोर की, लेकिन डूबते डूबते उनकी स्पिरिट थी जिसके कारण वो जापान पहुंच ही गए। ठीक है, क्योंकि देखिए 1906 में आई थी नौका डूबी यानी बोट एक्सीडेंट, और 1916 में the spirit of Japan. तो आप ऐसे याद रखिएगा कि नौका तो डूबी लेकिन उनके स्पिरिट, रबींद्रनाथ टैगोर की स्पिरिट के कारण वो जापान चले गए 10 साल के अंदर अंदर, 10 साल तक वो जापान पहुंच गए थे। तो ये दोनों बुक्स हैं, the Japan of spirit पूछा जाता है, बोट एक्सीडेंट भी पूछा जा सकता है, मुझे इंपॉर्टेंट लगा तो मैंने इंक्लूड कर दिया। ठीक है, इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट वीडियोस phrasal verb की सीरीज जा रही है मेरी। इसके अलावा phrasal verb fill in the blanks भी जो एसएससी इंग्लिश में पूछा जाता है, ये video इंपॉर्टेंट है। अगर आपको नहीं पता दो कौन सी कंपनी है जो महारत्न का दर्जा जिसे हाल ही में दिया गया है, तो ये video देखिए। और पुस्तक और लेखक यानी बुक्स एंड ऑथर्स की सीरीज़ में और भी कई नाम मैंने इंक्लूड किए हुए हैं, आप जाकर के उनको देखिए, एंजॉय करिए। और अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। video का एंड यहीं करते हैं। video देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।